ये नियू कराची इंडस्ट्रिल एरिया है 11E कहलाता है में गोद्रा सिग्नल में गोद्रा सिग्नल पर आएंगे आप तो नागन की तरफ जो रोड जा रहा है उसी रोड पे जम्दम होटल है उसी गली में हमारी फैक्ट्री है असलाम वलेकुम वालीकुम असलाम भाया आपका नाम मुहमत मुदमिल साब को मेरे खाल से दुनिया तो जानती है बहुत अच्छी तरीके से और हमारे चैनल पे इनकी वीडियो पहले से अपलोड है नेक्स वीडियो हम आप लोग के लिए लेकर आए हैं सबसे पहले न्यू जानने वालों के लिए आप कुछ मुझे लोकेशन बताईएगा ये न्यू कराची इंडस्ट्रील एरिया है 11E के लाता है में गोदरा सिगनल में गोदरा सिगनल पे आएंगे आप तो नागन की तरफ जो रोट जा रहा है उसी रोट पे जम्दम होटल है उसी गली में हमारी फेक्ट्री है और पाकिस्तान में है और पाकिस्तान से बाहर भी आप आर्डस मक्सूस कांट्री आट दर्स जिसमें हमारा माल जाता है यूके, जापान, कतर, दुबई और वाया जो है, दुबई से इंडिया भी जाता है, और फिर बहुत सारी उस्टेलिया जाता है, इस्टीय जाता है, यी कुछ मख्सूस यह कंट्रिया है, जहां पाकिस्तानी कॉमिनिटी जहादा है, थो वो जो है, मंगवाते हैं हम से यह ठी जी लास्ट वीडियो में आपने बताया था लाउन हम लाएंगे जब नहीं लाउन आईगी तो बनाएंगे वही माल आगिया है और रोजाना देगे तीन हमारे कारफाने रम दिल्ला चलते हैं इसमें और रिसेलर के लिए यह है एक दो पीस हम नहीं देते रिसेलर शॉप वाल हम इस तरह से देंगी कि यह 24 से लेकर 34 तक का साइज है कि आपको दिखाएंगे 24 साइज यह यह ओरीजनल यानि कोई फर्स्ट कोपी नहीं ओरीजिनल लाइम लाइट के जो है यह डुपटे से यह कुर्ती बनी हुई है कि देखें आप कपड़ा देखलें कोई चुबने वा नमबर है यह 26 नमबर है यह वाला चीके जी इसके बाद 28 नमबर है तो चीक है यह ठाटी नमबर है तो चीक है यह ठाटी टू है इसकपड़े की गारंटी होती है हमारे पास से जो भी कूर्ती लेंगे उनकी गारंटी अगर 10 वीज दोलाई के बाद भी कपड़ा सराब हो जाए यह प्रिंट फराब हो जाए तो हम रेटर ले ले लेते हैं इतनी बड़ी बात पर नमबर तक हमारे पास है और यह कोई अच्छा जी छेपीस का सैट है और एठारा सो रुपे का पेकेट है यह तीम सो रुपे की एक उर्टी है ठीक है जी टीक है जी टीक है डेली हमाइपा नए प्रिंट आते हैं और हमें जो एक कॉंटेक्क करके आप आएं किस वात माल अवेलिबल होगा कि सीधा ने ना जी सैट अरे एक के अई कर दिया गराएं ने बताया था यह मार कर भाण की नहीं बनाते हैं यह तो उस पर रिनों ने बनाई है कुडियाब्लों के लिए ए इस और अपने कलर्स के गैरंटी की गैरंटी ले जई यह झािए ठीक है बहुत जबर्दस आपको साइजिस दिखा रहे हैं बें तहां इसमें आपको प्रिंट मिलेंगे साइज इसमें आपको तमाम मिल जाएंगे साइज है और लोग को वो यह बात में बताना चाहूंगा कि स्टिकर हम खुद लगाते हैं लेकिन यह पक्का साइज है चोड साइज नहीं है यानि ऐसा नहीं है कि 28 के साइज पर हमने 30 का लेबिल लगा दिया ऐसा नहीं है इससे भी कपड़े में बहुत वर्क पड़ता है रे सब्सक्राइज नहीं है इसका दामन रखते हम सही है कि यह देखिए अचा यह जो बाहर हमें कुड़तिया मिल रही होती है उससे डिफरेंट है क्योंकि मैंने बाहर से काफी पर्चेस कि मुझमिल भाई वो ना वो दुलने के बाद वो आड़ी तेड़ी हो जाती है और यह बड़ा है यानि बिल्कुल ऐसी लगे कि जैसे घर में बनाई वी कुड़ती है बहुत जाबर्दस चीक है जी अचा मुझमिल भाई सेट वाई सेट वाई सेट वाई सेट है छे पीस का ठीक है और साइस के नंबर ही बता दीजे चोबिस से चोंतिस तर तका साइज होगा ऐस साइज होट होता है जिसको हम केते हैं 36 साइज यानि 12-13-14 साल की बच्कियों को होता है यह साइज मिलता नहीं है अच्छा यह भी बनाए है आपने यह देखें यह अमने 18 चैस्टे इसका और इसकी 36 लेंद है सही जबर्दस आप शेप देखें इसका कुर्ती पे शेप कितन अच्छा इसके प्राइज यह वह थ्रीफिफ्टी एं सही ठीक है अलकरम का ही यह कपड़ा है इसके भी मैं आपको प्रिंट दिखा देता हूं जो आज हाजी रहें यह देखें अच्छा मसंब्ल भाइट डिफरेंट प्रिंट हमें मिलते रहेंगे अच्छे से चेज़ों बिलकुल बिलकुल रोधाना हमाई पाद 10 से 15 जो है वो अलहम्दुलिल्ला प्रिंट आते हैं लेकिन अल्ला का बड़ा करम है के माल रुकता नहीं है ठीक है यह देखें तो विवर्स परेशान नहीं होगा अगर आपको यह वाला प्रिंट नहीं मिलेगा इससे अच्छा प सबसे अच्छा इसका बनी विए कुरती आप यह देखें यह बिलकुल शेव में बनी विए यहां से माल हमारा करांची से पाकिस्तान से ज्यादा बाहर एक्स्पोर्ड होता है इस वाया से हम जो इस्टिशिंग अगरा पहले भी अलम दिल्ला बहतर बहतर से बहतर कर दिए जीके जी भैतरी होता जा रहा है इनका काम माशाआलला क्योंकि काफी लोग जो है मुझमिल भाय को प इनकी लैंथ जो हे वो होती है ठाटी सिक्स जे शॉर्ट होती है और लॉंज यह प्योर कपड़ा कोई भी होता है मिनिमम एक इंच शिलिंग ज़रूर होता है विलकुल फिके जो प्र हलका होता है वह दो दो तीन तीन इंच होता है लेकिन ये बहुत अच्य फाइंड पॉल कि इसकी लेंद जो है वो 39 से 40 मिलेगी आपको अच्छा लेंद आपने लंबी कर दिए हमने यानि कपड़ा ही इस्पेशल हम बनवाते हैं अलकरम क्लासिक भी बन यानि जो होता है वो तो तयार आता है हमारे पास लेकिन कपड़ा बनवाते हैं जिसकी लेंद 41 से 42 होती है जो इस्टीच के बाद 40 लेंद तकरीबन आती है ठीक है अच्छा यानि कि नौर्म हमें नहीं मिलती है बाजार में परी मार्किट में नहीं मिलती ठीक है ठीक है तो इसका 21 चैस्ट है और देगे कपड़े की बात होती है अग था सूर रपे वाले सूर्ट के डुपट्टे की अगर कुड़ी बनाएंगे तो वह 200 रुपे की स्टीचिंग जैंड्स जो ए ये कारहना है घरों में सिलीवी ये कुड़िया नहीं है बिल्कुल बारिक टांके पे ये इसलीवी है और ये भी रिसेलर्स जो है आराम से इसको 500 की सेल कर सकती है ठीक है जी और इसका क्या हमें तरीके कार होगा लेने का ओनलाइन जो हमारा नंबर चल रहा है अब्दुलमतीम भाई का उस पे वो कॉंटेक करें या यहां पर आजाएं अलकरम की कुड़ियां आप बिलिप करें क्लिफटन तारिक रोड मॉल्स वगेरा मे जाता है और यह कितने पीस लेने होंगा मुझमिल भाई यह बताईगा आप एक पीस ले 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 अच्छा हमें बचकाना दिखाया था इसमें सैट वाइस का वेटा चक्कर नहीं है इस वजाए वह तो 24 से 34 हमें पूरा एवरिज बनाना पड़ता है इसमें तो इस्टेट प्रिंट होते हैं एक बीस ले सकते हैं अगर एक इन्च भी हम इसमें कम कर दें 21 की जगा 20 कर दें तो यह हो जाएगा चालीस रुपय की चोरी हो जाएगी ठीक है बिल्कुल सही फिरमादी को बार बार समझाता हूं के कपड़े की भी एक तो होता है एक इन्च अगर हम चोर करते हैं तो 40 रुपे तो कृती बेशी कम हो गया बिल्कुल आर्मॉल कम हो गया सभी कपड़े में आस्ती ने चोटी कर दी दामन जो है वो जितना चैस्ट है उतना इस दामन रख दिया तो पिर अजीब सी कृती बन जाती है बिल्कुल बिल्कुल तो आप मार्केट में नॉर् सबसे जो मार्केट में जो जिसकी वेल्यूए ज्यादा वह एक्सल साइज अच्छा हम एक्सल साइज भी बनाते हैं एक्सल आर्मोल होगा इसका सबस्ट होगा यह 24 से भी थोरा सा अबावी बनाते हैं थोरा सा बड़ा ही रखते हैं 24 से 26 इसका दामन रखते हैं काफी अच्छी आपने इसकी रवर्स की वे साइजिंग और इसकी 40 लेंद में लोग 24 चेस्ट बना देते हैं लेकिन लेंद उसकी 36 रखते हैं तो वो बिल्कुल आजीब सी हो जाती है सही ठीक है तो हमारे पास 40 लेंद में आपको मिलेगी ठीक है 24 चेस्ट और आर्मोल भी दो इंच बड़े होते हैं इसके ठीक है यह देखे एक दफ़ा आपको पूरा हमें दिखा दू साइजिस वगरा ठीक है जी सही और इसका दामन भी देख लें आप कितना एक्सिल के हिसाब से अगर उपार से एक्सिल है तो नीचे भी देखें आप कुड़ा कि करने लिए प्रती है जो खबता है यह सब्सक्राइब करें कि अपता करेंगे शुच्ट यह दो इंच ने मिलें लोगा है एक्सल आपको आप मार्कट में नीच ने करेंगे उनसे में रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारा नंबर सेफ कर लिया करें ब्रोड कार्स से गुरूप से व्यादा कोशिश कर आप देख लिया करें ठीके इस पर फौरी अपडेट भी लग जाती है ब्रोड कास्ट तो जो है वह पोछ ती एकिसी को नहीं पूछ ती लेकिन स्टेटस जो हुआ आराम से आपको पता चाहिएगा कि हमारे पास कौन से व्याइटी आई यह जैसे ही माल आता है फौरम मुझा मिलमाई स्टेटस लगा देख कि यह माल आ गया है ठीक है यह स्टॉक एवलेबल है और आने से पहले आप लोग एक दफ़ा कंफर्म जरू कर दिया करें ताके परिशानी ना हो रमदान की भी टाइमिंग में आपको बदा देता हूं कि जोहर की नमाज के बाद असर तक पिर मगरिब के बाद जो है वह इशा तक और इशा की नमाज के बाद सहरी तक हमारा जो है यह आउट प्ला होगा हुआ जी माशा आलला ठीक है ज हिए जो वह Dasky 25 की एटिक है ठीक है यह कमपनी का माल है भूस्हा ठीक है इस पे जौदा जोहें इसके चौधा मुख़ जो है खुश्चवीध ऑगे जी ठीक है और यह अभी आपको पता हैा सीजन आइट प्रवाइब बिल्कुल ठीके और मार्केड में आपको पता है कॉस्मेटिक के अवाले से और इनल चीदे बहुत कम मिलती है बिल्कुल अच्छा जी यह दे रहे हैं हम बॉड़ी स्प्रेंग बॉड़ी स्प्रेंगे कितने फ्लेवर हमें आपके पास मिल जाएंगे चौदा फ डिजायर है सही इस पोर्ट सही प्रीटी जवारदास ठीक है ओधे सई मैं वोमें दोनों मिल जाएंगे सबसे अच्छा जो है वह यह विश्टीक है जी ठीक है अच्छा जी मुझे बता है इसके लोंग लास्टिंग है बिल्कुल मिनिमाम 24 आवर जहीं इसकी अच्छा ठीक है रेड़ हीट सही पिंक सही ड्रेगन ठीक है इस पीस का यह कि कलर का काटन है ठीक है लेकिन हम रेसेलर बैनों के लिए यह कर रहे हैं कि अगर वो छे मुझे लेवर भी लेना चाहें तो उनको जाएंगे जी यह बात हमारे मुझमल भाई की बहुत अच्छी है कुर्त अच्छी है तो ले सकते हैं इसी तरह आप बोडी स्प्रे में डिफरंट ले सकते हैं इसमें जो है फिर कहूंगा कि यह शॉर्ट इस्पारी वाल नहीं है यह बिल्कुल यह बनके नियो स्टॉक आया है क्योंकि लास वीडियो में था भी नहीं है जी बिल्कुल इसा है और स्टॉक इस से ज्यादा हमारे पास आ चुका है अलम्दिल्ला सेल कर दिया है और भी स्टॉक आता जाता रहता है इनके पास और सारे फ्लेवर्स आपको मिल जाएंगे बॉक्स पैकिंग में है आपकी मर्जी आप पूरा एक बॉक्स पर्चेस करना चाहें आप कर सकते अगर मेंचन जो है बहुत सारा आइटम के ऊपर आप देखेंगे 200 रुपए तो इसके ऊपर मेंचन है अच्छा जी है ठीक है हम आपको होल सेल में 150 का देंगे आप अगर मिनिममम प्रॉफिट पे भी काम करेंगी तो 200 रुपए का तो यह आराम से सेल हो जाएगा ठीक है ठीक है और यह और इजिनल फिर में कहूंगा 150 गिराम ही है सही ठीक है एमल नहीं लिखा इन लोगों ने क्योंकि बहुत अच्छा गुरूप है इमांदान लोग है जिनका यह माल है और यह मेड़िन पाकिस्तान है मेड़िन पाकिस्तान है इंपोर्ट करते हैं पिर यहां से उनके लाइसंस से यह दिखें पूरी डिटेल बॉक्स के उपर आपके देखें गुलूबल कॉस्मेटिक सवाथ पाकिस्तान ठीक रिए अंडर लाइसंस जो इंटरनेशनल कॉस्ट कंजूमर प्रोटेक्ट प्राइविट लिमेटेड ठीक है यह औरिजनल आइटम है क्योंकि एक सब्सक्राइब मेरी याद रखेंगा दो नंबर कॉपी आइटम जो है हम इस तरह से वीडियो बनाकर नहीं सेल कर सकते इस पे एक लग जाता है यह चापा मार देती है अगर हम किसी और का ब्रांड जो है औरिजनल करके बेचेंगे तो यह औरिजनल है बिल्कुल आप मार्केटिंग का काम कर रहे हैं अब बिल्कुल अब अपना अलम्दुल्ला इतना मयार बनाए कि लोग हम पर ट्रॉस्ट करके ले जाते हैं चीज नहीं देखते हैं बिल्कुल हम उनको अगर कच्रा भी देंगे वो ले जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं करते हम अपना मयार खराब नहीं करेंगे जो हमने इतनी एफर्ट्स करी इतनी मेहनत कर रहे हैं तो अलम्दुल्ला इसी वगया से कर रहे हैं कि लोग हमारे चेरे पर हमारे नाम पर माल ले जाते हैं तो फिर मजब मैं मुझे बताए एक बॉक्स कितने का पड़ेगा यह बिटा 900 रुपे का पर बिलकुल जो नए नए आपके वीवर्ट हैं तो वो एक पीस भी अपने यूज के लिए ले जाए ठीक है उनको अच्छा लगे तो फिर वो सेल करें बिलकुल सही हर तरीके से री सेलर्स बहनों के तावन करते हैं मुझे हर तरीके से जो बेरोजगार है उनके लिए प्रादत चाहेंगे बहुत शुक्रिया रहा है